उन्होंने कोई निर्णय लिया है तो कोई व्यक्ति महत्वपूर्ण नहीं होता है। अगर उनमें से कोई दो चार साथी अगर कोई प्रेशर में कोई इस तरीके का निर्णय लेते हैं कि वो इस संघर्ष के रास्ते पे नहीं चल पाते हैं, तो मुझे लगता है कि उससे कोई खास फर्क नहीं पड़ता। महत्वपूर्ण Haryana है, महत्वपूर्ण Haryana के युवाओं का सुनहरा भविष्य है जिसके लिए हम संघर्ष कर रहे हैं। देखिए, मुझे लगता है कि जिस संघर्ष के रास्ते पे हम लोग चल रहे हैं और जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी की तानाशाही का मुकाबला आम आदमी पार्टी कर रही है और चुनौती दे रही है भारतीय जनता पार्टी को, और जिस तरीके से इंडिया गठबंधन के हाथों अब भारतीय जनता पार्टी को अपनी हार नजर आने लगी है, ये जो संघर्ष का रास्ता है ये बहुत मुश्किल है, ये कांटों से भरा हुआ है। इस पे चलना हर किसी के बस की बात नहीं होती है, हर कोई इस प्रेशर को झेल पाए ये मुमकिन नहीं हो पाता है। तो ऐसे में अगर उन्होंने कोई निर्णय लिया है तो कोई व्यक्ति महत्वपूर्ण नहीं होता है कि ऐसा नहीं कि anurag dhanda महत्वपूर्ण है, ऐसा नहीं कि कोई और नेता महत्वपूर्ण है। डेढ़ लाख पदाधिकारी आज के दिन में आम आदमी पार्टी के Haryana के अंदर हैं, आइडेंटिटी कार्ड होल्डर हैं। अगर उनमें से कोई दो चार साथी अगर कोई प्रेशर में कोई इस तरीके का निर्णय लेते हैं कि वो इस संघर्ष के रास्ते पे नहीं चल पाते हैं, तो मुझे लगता है कि उससे कोई खास फर्क नहीं पड़ता। महत्वपूर्ण Haryana है, महत्वपूर्ण Haryana के युवाओं का सुनहरा भविष्य है जिसके लिए हम संघर्ष कर रहे हैं और इस संघर्ष के रास्ते पे चलने वालों का भी स्वागत है। और अगर कोई इसे छोड़ के जाता है तो वो अपनी राजनीति जाने, नहीं होगा उनके भाग्य में Haryana में सरकार बना करके Haryana के युवाओं की सेवा करना, Haryana की जनता की सेवा करना।
जो उन्होंने लेटर लिखा, उन्होंने जो रीज़न बताया है, कांग्रेस का जो अलाइनमेंट चल रहा है आम आदमी पार्टी का, ये रीज़न बताया, इस पर क्या कहेंगे?
देखिए, मुझे लगता है कि पूरे देश में ढेरों ऐसे उदाहरण आपको मिल जाएंगे जो भारतीय जनता पार्टी के सामने उनकी तानाशाही का मुकाबला जो पार्टियां कर रही हैं या जो पार्टी कर रही है, आम आदमी पार्टी तो लगातार ये संघर्ष कर रही है। बहुत से ऐसे साथी होते हैं जो इस प्रेशर को नहीं झेल पाते हैं और ज्यादातर लोग सरेंडर करके भारतीय जनता पार्टी में चले जाते हैं। तो मुझे लगता है कि वो ज्यादा महत्वपूर्ण नहीं है। आज के दिन में पूरा देश भारतीय जनता पार्टी की तानाशाही के सामने त्राही त्राही कर रहा है। आज के दिन में Haryana के युवाओं को बर्बादी की कगार पे पहुंचा दिया भारतीय जनता पार्टी ने। उनका मुकाबला करके उन इस तानाशाही से Haryana को और देश को मुक्त कराना, ये बड़ा संघर्ष है। इस संघर्ष के रास्ते पे सब चल सकें ऐसा मुमकिन नहीं है। बहुत से लोग सरेंडर कर देते हैं, बहुत से लोग सरेंडर करके बीजेपी में चले जाते हैं और उसी दिन से वो बीजेपी के लिए अच्छे हो जाते हैं। तब तक बीजेपी उनके खिलाफ तरह तरह के दबाव और षड्यंत्र करती रहती
तो कोई बात की जाएगी उनसे?
है। जी,
और बात की जाएगी तब Ashok tanwar से पार्टी?
मुझे लगता है कि अब ये प्रकरण इस इसके बाद बचता नहीं है कोई बात करने के लिए। जब उन्होंने अपना रेजिग्नेशन भेज दिया है और जो कारण उन्होंने बताया है वो तो कोई पॉलिटिकली हजम होने वाली बात नहीं। उनकी पूरी ज़िंदगी कांग्रेस में कट गई, उनका परिवार पूरी तरह से कांग्रेस से जुड़ा हुआ है और आज अगर वो ये बहाना लेकर के कि कांग्रेस के साथ आम आदमी पार्टी का इंडिया गठबंधन का हिस्सा हम बन रहे हैं इसलिए वो छोड़ रहे हैं, तो मुझे नहीं लगता कि ये कोई वाजिब सी वजह समझ में आती है। लेकिन ठीक है, जो भी उन्होंने कारण बताया उनके उनके पॉलिटिकल विचार जो भी है, वो अपना निर्णय लेने के लिए स्वतंत्र है, उन्होंने जो भी निर्णय लिया।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।